हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जारों की कैसे आप अपने Vivo Y1S Android वाइल फोन में आप जो है वन टाइम मुबाइल डेटा लिमिट सेटिंग को आपने यूज कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये वन टाइम मुबाइल डेटा लिमिट सेटिंग जो है कैस इससे आपको सेलेक्ट करना है अब इसके आगले पेज में आपको नीचे ओपछान मुबाइल डेटा लिमिट से अब ये आपको पेज open होगा इसमें एक टिकमाक लगा होगा आपका पहले से फीक है तो धीक है जबबी कभी आप अपने होटिसंग को वन डेटा लिमिट को तो मान लिजे आपका friend जो है आपके hot spot को use कर रहा है ठीक है आपके hot spot को use कर रहा है तो आपके hot spot के जरिये आपके mobile phone में जितना भी data है internet data वो सारा का सारा use कर सकता है ठीक है तो यहाँ पर जो है आपको करना है यह one time mobile data limit setting में आगे इसे unlimited से आपको हटा देना इसे 50, 100, 200, 500 या custom system पर आप किसी पर भी आप select कर लीजिए मैं इसे 100 MB पर select कर लेता हूँ ठीक है 100 MB पर टिक माक लग जाएगा आप देखिए setting कैसे काम करेगी आप चेंज होने के बाद कि आप जब भी अपने mobile phone का hot spot on करेंगे ना और आपका friend अगर आपके hot spot को use कर रहा है ठीक है तो वो जो ह 100 MB से जादा use नहीं कर पाएगा क्योंकि आपके hot spot के जरिए 100 MB से जादा data transfer नहीं होगा ठीक है तो यह setting जो इस तरह की से काम करती है अब मैं आपको यह one time mobile data limit setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बताता हूँ आपके phone में इसके लिए mobile phone का आपको setting page फिर से open करना है setting page में आपको shortcut तरीका भी बता दिया है setting को ढूंडने का आपके mobile phone में